इस मॉड्यूल से हम Tool Framework की गुफ्तगू शुरू करेंगे, यानी आपने टूल की डेवलपमेंट कैसे करनी है और टूल की एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करनी है। ये गुफ्तगू हम बहुत पहले जब हम वैलिडिटी और रिलायबिलिटी की बात कर रहे थे तो तब भी हमने इस पे थोड़ी सी बात की थी, लेकिन अब इस मॉड्यूल में हम तफसीलन ये देखेंगे कि Tool Framework का कॉन्सेप्ट क्या है। एक्चुअली आप देखिए कि जब भी आप कोई रिसर्च करते हैं तो अमूमन मैंने पाकिस्तान में अपने मुख्तलिफ़ इदारों में ये रवैया देखा कि जब स्टूडेंट से कहा जाता है कि आप रिसर्च का प्रोसेस स्टार्ट करें तो वो उनका सबसे पहला स्टेप यही होता है कि अच्छा हम टूल बनाते हैं, डाटा कलेक्ट करते हैं। रिव्यू ऑफ लिटरेचर या इससे पहले रैशनल ऑफ स्टडी वगैरह, उनका ख्याल है कि ये काम बाद में हम करते रहेंगे, ये डेस्क वर्क है, सबसे पहले या तो कोई टूल बना लिया जाए या कोई टूल कहीं से बोरो कर लिया जाए। असल में रिसर्च का आगाज़ जो है वो प्रॉब्लम की आइडेंटिफिकेशन के बाद लिटरेचर रिव्यू से होता है, ना कि टूल की डेवलपमेंट से होता है। और फिर टूल की डेवलपमेंट में भी अगर फ़र्ज़ कर लें हम पहुंच जाएं तो इससे भी मुराद ये नहीं होती कि आपने एक set of questions direct draw करना है और बस वो एक सेट ऑफ क्वेश्चंस लिख के जो जो आपके ज़हन में आया वो उसके सवालात बनाए और एक सवालनामा बन गया। ऐसे नहीं होता। जब भी आप टूल डेवलप करना चाहें और वो टूल आप चाहते हैं कॉम्प्रिहेंसिव हो, अपने कंस्ट्रक्ट को यानी जिस चीज़ को आप मेज़र करने जा रहे हैं उसको मुकम्मल तौर पे कवर करता हो, यानी कंटेंट वैलिड हो, तो आपको आगाज़ जो है वो Tool Framework से करना होगा। और ये कॉन्सेप्ट क्या है कि मैं जिस चीज़ को मेज़र करना चाह रहा हूँ, सबसे पहले मैं लिटरेचर से पढ़ के ये फ़ैसला करता हूँ कि इस चीज़ को मेज़र करना हो तो उसके सब कंस्ट्रक्ट कौन से हैं। मिसाल के तौर पे ये आपके सामने जो एक फ्रेमवर्क मैंने बना के रखा हुआ है स्लाइड में, ये टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस की बात थी। कोई टीचर क्लास में कितना इफ़ेक्टिवली पढ़ाता है, ये उसका टूल डेवलप करने से पहले ये एक्टिविटी की गई। अब इफ़ेक्टिवनेस से मेरी मुराद क्या थी? मसलन आप सौ लोगों से पूछें तो सौ लोग मुमकिन है टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस को सौ फ़र्क तरीक़ों से डिफ़ाइन कर दें।
और ये भी ज़रूरी नहीं कि वो मेरे ही बताई हुई या मेरी ही अंडरस्टैंड की हुई डेफिनेशन के मुताबिक हो, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। तो लिहाजा इसका मतलब है कि जब तक मैं किसी ऐसे कंसेंसस पे नहीं पहुंचता कि टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस कहा किसको जाएगा, कोई शख्स मेरे सामने क्या करके दिखाएगा तो मैं कहूँगा कि इसकी टीचिंग इफ़ेक्टिव है। ये बात मैं अपनी राय से भी कह सकता हूँ और मैं लिटरेचर को पढ़ के भी ड्रॉ कर सकता हूँ। मेरी राय से कही हुई बात हो सकता है नामुकम्मल हो, हो सकता है लोग उससे एग्री ना करें, हो सकता है मैं जवाज़ बयान ना कर सकूँ कि मैं क्यों ऐसे डिफ़ाइन करता हूँ, लेकिन जब मैं लिटरेचर से पढ़ के इसको देखूँगा तो फिर लोग मेरी बात को तस्लीम करेंगे, मेरे पास उसका आर्गूमेंट होगा। तो हमने टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस का अगर मेन कंस्ट्रक्ट है मेरा, तो सबसे पहले मैं लिटरेचर पढ़ के उसको उसके सब कंस्ट्रक्ट्स में डिवाइड कर देता हूँ। आपकी स्लाइड में जिस जगह ये आपको सर्कल बना हुआ या ओवल शेप में एक दायरा सा नज़र आ रहा है, ये बना हुआ, ये बुनियादी तौर पे देखिए वो सब सब कंस्ट्रक्ट्स हैं जो मुझे लिटरेचर से मिले कि जब भी लोगों ने टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस को पढ़ा तो उन्होंने इन चीज़ों को मेज़र किया तो फ़ैसला किया कि कोई टीचर इफ़ेक्टिव है या नहीं है। उसमें मतलब मैंने देखा कि उसको टीचर की कंटेंट एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए, ये टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस का पहला हिस्सा है। क्लासरूम एक्टिविटीज़ उसकी जो है वो देखी जा सकती हैं एंड सो ऑन, पूरी लंबी लिस्ट है जिसके आखिर में असेसमेंट आ रहा है। ये तमाम वो चीज़ें हैं जिनको लोग देखते हैं और फैसला करते हैं कि टीचर इफ़ेक्टिव है या नहीं है। अब मैंने ये लिस्ट ड्रॉ कर ली लिटरेचर से, और लिटरेचर में नज़र आने वाली तमाम चीज़ें मैं यहाँ रखूँगा ये ज़रूरी नहीं, उनमें से भी वो चीज़ें पिक करूँगा जिस पे बहुत सारे रिसर्चर्स का आपस में कंसेंसस था। फिर दूसरी स्टेज पे जब मैंने इनकी लिस्ट बना ली तो अगला काम मैंने ये किया कि इनका स्कोप बयान किया, यानी कंटेंट एक्सपर्टीज से मेरी मुराद क्या है, क्या चीज़ टीचर में होगी तो मैं कहूँगा कि ये कंटेंट में एक्सपर्ट है। उसको अपना अपने सब्जेक्ट का जो मवाद किताब में दिया हुआ है वो आता होगा तो वो एक्सपर्ट कहलाएगा, या किताब के बियॉन्ड भी जो आज कंटेम्प्रेरी या इस वक्त का नॉलेज है वो उसके इल्म में होगा तो तब वो कंटेंट एक्सपर्ट कहलाएगा, या वो टेक्स्ट बुक के अलावा कितना पढ़ता है ये देख के फ़ैसला करूँगा कि वो कंटेंट एक्सपर्ट है। इसकी मुख्तलिफ डेफिनेशंस हो सकती हैं, मुख्तलिफ स्कोप हो सकते हैं। आपको जो भी स्कोप तय करना हो वो आप यहाँ लिख देंगे ताकि आपको हमेशा याद रहे कि जब मैंने कंटेंट एक्सपर्टीज़ को मेज़र करना है तो मेरा स्कोप इस हद तक लिमिटेड है, इसके बियॉन्ड जो होगा वो बातें मैं नहीं मेज़र करूँगा। और फिर मैं उस चीज़ को सामने रखते हुए सवालात बनाऊंगा।
उन मैंने इस टेबल में सिर्फ एक एक एग्जाम्पल क्वेश्चन लिखा हुआ है, लेकिन आप साफ ज़ाहिर है एक एक क्वेश्चन नहीं बनाएंगे। एक सब कंस्ट्रक्ट को मेजर करने के लिए मल्टीपल आइटम्स बनाए जा सकते हैं और वो आइटम मुझे कैसे पता चलेगा कितने बनने हैं? जितना आपने स्कोप में डिस्क्राइब किया है उस बात को मुकम्मल तौर पे वो कवर करते हो। ये जिस टूल का मैंने आपके सामने फ्रेमवर्क रखा, इसमें कंटेंट एक्सपर्टीज़ के तीन आइटम बनाए गए थे। चार आइटम जो थे वो क्लासरूम एक्टिविटीज़ से मुतल्लिक बनाए गए थे। पांच आइटम इसके अंदर टीचर्स स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस को कैसे रिस्पॉन्ड करता है उस पर पांच सवालात बनाए गए थे। और ये सवालात की तादाद कोई भी आपको फिक्स करके नहीं बता सकता कि इतने बनाने चाहिए। आपने फ़ैसला इस बात से करना है कि जो स्कोप आपने लिखा था उस स्कोप के अंदर मौजूद चीज़ों को अगर पूरी तरह कवर करना हो तो कितने आइटम्स उसको कवर कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से इन सवालात की तादाद का तअय्युन करते हैं, फिर वो सवालात की स्टेटमेंट्स बनाते हैं, फिर उन स्टेटमेंट्स के आगे आप कोई स्केल चूज़ करते हैं, जैसे लिकर्ट स्केल है, जैसे डाइकॉटमस स्केल्स हैं, वो आप फिर चूज़ करते हैं और फिर इन तमाम आइटम्स को इकट्ठा करते हैं तो एक क्वेश्चनेयर बनता है। तो ये एक ब्रीफ सा मैंने आपके सामने तसव्वुर रखा Tool Framework का। ये आप इस्तेमाल करेंगे, पहला डॉक्यूमेंट ये बनाएंगे तो इसके बाद ये सारे स्टेप्स तय करने के बाद जो टूल आपके पास बनेगा, आप किसी हद तक या काफ़ी हद तक श्योरिटी से कह सकेंगे कि ये टूल अपने उस टॉपिक को कवर करता है जिस टॉपिक को मेज़र करने के लिए या जिस कंस्ट्रक्ट को मेज़र करने के लिए आपने इस टूल को डिवाइस किया है। तो ये पहला स्टेप है जी आपके लिए टूल को डेवलप करते वक्त, Tool Framework.